क्रिकेट की इंसाइड खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हिंदुस्तान न्यूज 24 और सब्से पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकान जरूर दबाएं तीन मैं चुकी T20 सीरीज के पहले मुकाबले में करारी हार के बाद दूसरे T20 में भारती टीम ने सांदार वापसी करते हुए न्यूजी लैंड को साथ विकेट से हरा दिया है जी हाँ न्यूजी लैंड के एक सो और ठामर रनों के लच्छे का पीछा करने उत्री भारती टीम के सलामी बल्ले बाज हिट मैं रोहित सर्मा और सीखर धावन ने टीम इंडिया को सांदार सुरुवात दिलाई खासतोर पर इस स्रीज में टीम इंडिया की कमान समाल रहे विसफोटक बल्ले बाज रोहित सर्मा ने जम कर किवी गेद बाजों की खबर ली और अपनी पचास रनों की विसफोटक पारी के दोरान हिट में रोहित सर्मा ने कई विस्व रिकार्ड ध्वस्त किये रोहित टीट्वेंटी अंतराष्टी क्रिकेट में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले विश्व के एकलोते बल्लेबाज बन गये हैं रोहित ने मात्र 29 गेदों का सामना करते हुए तीन चौक्के और चार सांदार छकों के साथ 50 रनों की बहतरीन पारी खेली जबकि भारती टीम के दूसरे सलामी बल्लेबाज सीखर दवन ने भी 30 रन बनाए वहीं टीम इंडिया के दोनों सलामी बल्लेबाजों के आउट होने के बाद तीसरे नमबर पर बल्लेबाजी करने आए विसवोटक विकेट कीपर बल्लेबाज रिसब पंत ने भी जम कर कीवी गेद बाजों को धोया और रिसब मातर 28 गेदो पर 40 रनों की विश्वोटक पारी खेल नाबाद रहे रिसब ने अपनी 40 रनों की इस बेहतरीन पारी के दोरान 4 चोक्य के साथ एक सांदार छक्का जड़ा जब कि महंदरे सिंग दोनी 19 रन बना कर नाबाद रहे आल राउंडर विजय संकर ने भी आठ गेदो पर एक चोक्य और एक छक्के के साथ 4 रन बनाए आपकी नजर में भारत की सांदार जीत में कौन खिलाडी सबसे बड़ा हीरो रहा कुरुनाल पांडिया, रोहित सर्मा या फिर रिशप पंत अपना जबाब कोमेंट बॉक्स में जरूर बताएं